Bihar में जारी सियासी कोहराम के बीच पूर्व मुख्यमंत्री nitish kumar आज अपने एक सौ तीस समर्थक विधायकों के साथ राष्ट्रपति से मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि नीतीश बीती रात ही दिल्ली पहुंच चुके हैं। इधर उन्होंने अपने समर्थक एक सौ तीस विधायकों का राष्ट्रपति के समक्ष परेड कराने का दावा किया है। जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के राज्यपाल केसरी नाथ त्रिपाठी की तरफ से इस सियासी संकट को दूर करने में हो रही देरी के चलते सीएम जीतन राम मांझी की जगह जेडीयू विधायक दल के नेता चुने गए नीतीश ने ये कदम उठाया है। वहीं दूसरी तरफ बिहार की सत्ता में वापसी की कोशिशों में जुटे nitish kumar को patna high court ने करारा झटका दिया है। हाईकोर्ट ने सात फरवरी को ही जेडीयू विधायक दल की उस बैठक को गैरकानूनी बताया है जिसमें उन्हें नेता चुना गया। बहरहाल बिहार में जारी इस सियासी उठापटक का क्या परिणाम होता है, इसकी तस्वीर तो आने वाले दिनों में ही साफ होगी। नेक्स्ट नाइन न्यूज के लिए गायत्री गुप्ता की रिपोर्ट।